आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में एक्सीलेंट पब्लिकेशन के जो आपके बिहार डीएलएड के जो गाइड है उसके जो है भौतिक जो कि आपके फिजिक्स के महत्वपूर्ण प्रश्न को करेंगे। इसमें टोटल जो है आपके 500 फिजिक्स के क्वेश्चन है, तो सीरीज वाइज जो है इसमें सभी प्रश्न को कराने वाला हूं, क्योंकि काफ़ी दिनों से बच्चे का कमेंट आ रहा था कि सर आप एक्सीलेंट पब्लिकेशन के जो है सभी पुस्तक का जो है आंसर करवा दे, तो मैं इसलिए जो है आप सभी लोगों के लिए आज से जो है एक्सीलेंट पब्लिकेशन के जो फिजिक्स के जो सीरीज है उसको जारी कर रहा हूँ। आज डेली बेसिस पर इससे क्वेश्चन जाएंगे 25-25 करके, आप लोग इसे देखेंगे और प्यार देंगे। तो चलते हैं प्रश्न के ऊपर। जैसे कि आप देख रहे हैं कि एक्सीलेंट बिहार डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा गाइड, उसके जो है प्रश्न के ऊपर चलते हैं। इसमें हम जो है विज्ञान के जो है फिजिक्स से रिलेटेड प्रश्न को देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर पहला यहाँ प्रश्न है कि दाढ़ी बनाने के लिए निम्नलिखित में से उपयोग में आने वाले दर्पण होता है। जो दाढ़ी बनाने के लिए हम लोग हजाम हजाम के पास जाते हैं तो वो कौन सा दर्पण होता है? तो वह जो होता है अवतल दर्पण होता है। याद रखिएगा, दाढ़ी बनाने के लिए जो है उपयोग में आने वाला जो दर्पण होता है वह कौन सा दर्पण होता है? अवतल दर्पण होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। आज जो गाड़ी के पीछे जो है देखने के लिए हम लोग आते हैं साइड मिरर, तो उसमें जो होता है उत्तल दर्पण लगे होते हैं। ये दोनों प्रश्न जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ जो है आपका सेकंड प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता जाता है। यह प्रश्न जो है आपका एनसीईआरटी प्रश्न का है और यह प्रश्न मैंने दो तीन बार करा दिया है, फिर भी मैं इस पुस्तक के सभी प्रश्नों को करा रहा हूँ। तो देखिए निम्नलिखित में से जो है पदार्थ जो कि लेंस के लिए जो है प्रयुक्त नहीं किया जाता है या प्रयोग नहीं किया जाता है वह जो होता है मिट्टी। मिट्टी का जो है प्रयोग जो है लेंस के लिए नहीं किया जाता है। बाकी जल का, आपका कांच का, प्लास्टिक का प्रयोग किया जाता है। जी अगले प्रश्न को देखते हैं। निर्गत किरण तथा अभिलंब के बीच के कोणों को कहते हैं। देखिए निर्गत किरण, निर्गत किरण और अभिलंब के बीचों के कोणों को जो है हम लोग क्या कहते हैं? तो हम लोग जो है इस दोनों के बीचों के जो कोण होते हैं उसको हम लोग निर्गत कोण कहते हैं। क्या कहते हैं? निर्गत कोण। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी ठोस में बाहर की ओर उभरे दो गोलीय पृष्ठ हो तो इसे क्या कहते हैं? तो किसी ठोस में बाहर की ओर उभरे दो गोलीय पृष्ठ हो तो उसे हम लोग जो है उत्तल लेंस कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर है कि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको समझेंगे। देखिए किसी बिंब का अवतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब क्या होता है? अवसारी होता है, सीधा होता है, तथा बिंब बड़ा पाया गया। देखिए मतलब क्या होता है, किसी अवतल दर्पण द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वह क्या होता है, अवसारी सीधा तथा बिंब बड़ा पाया गया तो वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए। तो वस्तु की स्थिति इस क्राइटेरिया में वस्तु की स्थिति जो होता है वह दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के ऊपर होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए फोकस के बीच में होता है। अगले प्रश्न की ओर देखते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ है आपका, सर्च लाइट पर्यावर्तक सतह होता है। सर्च लाइट जो परावर्तक सतह होता है वह कैसा होता है, उत्तल होता है, अवतल होता है कि समतल होता है या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए सर्च लाइट का जो सतह होता है वो आपका जो होता है आपका अवतल होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए यहाँ पर निर्वात में प्रकाश की चाल होती है, तो निर्वात में जो है प्रकाश की चाल कितनी होती है भाई, तो आपको मैंने बताया है बहुत बार कि तीन गुने दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, पर्यावर्तन के नियम से निर्धारित होता है। तो पर्यावर्तन के नियम से निर्धारित जो होता है वो क्या होता है, तो आपतन कोण, कोण आपतन कोण इक्वल पर्यावर्तन कोण। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि हजामत के लिए किस दर्पण का प्रयोग होता है। तो अभी ऊपर आपने बताया, मैंने आपको बताया है कि हजामत के लिए जो हम लोग दर्पण का प्रयोग करते हैं वो अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न है आपका काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखिएगा प्रकाश की किरणें गमन करती है, कैसे गमन करती है। पहला चैप्टर का जो है पहला क्वेश्चन कि प्रकाश की किरण जो होती है कैसे गमन करती है। तो प्रकाश का जो किरण होता है वो आपका जो होता है सीधी मतलब रेखा में गमन करती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ दिख रहा होगा आपको कि लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितनी होती है। तो लेंस में जो है आपका मुख्य फोकस की जो संख्या होती है वह दो होती है। कितनी होती है, दो होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर है आपका कि किसी माध्यम से, देखिए किसी माध्यम से अपवर्तनांक का मान होता है, किसी माध्यम से अपवर्तनांक का जो मान होता है वह क्या होता है, तो sine i by sine r होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, sine i by sine r, मतलब कि इंसिडेंट बाई रिफ्लेक्टेड। समझ गए। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न है प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम होते हैं। अगला प्रश्न जो है प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम होते हैं। तो प्रकाश के जो अपवर्तन होते हैं उसके जो है निम्नलिखित में से दो नियम होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर है कि वस्तु से छोटे और अपसारी प्रतिबिंब इनमें से किस दर्पण में प्राप्त होता है। तो वस्तु से छोटे और अपसारी प्रतिबिंब जो होता है इनमें से जो दर्पण है वो आपका जो दर्पण है वो है उत्तल दर्पण। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। उत्तल दर्पण से हम लोगों को क्या मिलता है, तो छोटे वस्तु वस्तु से छोटे और अपसारी प्रतिबिंब मिलता है। मान लें कि वस्तु 10 सेंटीमीटर है तो उससे जो है हमें छोटा ही नजर आएगा और अपसारी नजर आएगा। जी अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न है आपका यहाँ पर कि उत्तल दर्पण में किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है। तो उत्तल दर्पण में जो है निम्नलिखित में से जो है अपसारी प्रतिबिंब बनता है, याद रखिएगा अभिसारी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न है आपका यहाँ, समतल दर्पण द्वारा क्यों मतलब क्या बनते हैं, कैसा बिंब मतलब प्रतिबिंब बनते हैं। तो समतल दर्पण द्वारा जो है निम्नलिखित में से जो है अवसारी प्रतिबिंब बनते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका भी आंसर ऑप्शन ए होगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर है, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है किस दर्पण में भाई। अभी ऊपर वाले में बनाए हैं प्रश्न को कि वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है किस वाले में। तो देखिए वस्तु से छोटा प्रतिबिंब जो बनता है वो आपके अवतल दर्पण में, उत्तल दर्पण में, दोनों में बनते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, ए और बी दोनों में। समझ गए। अगले प्रश्न को देखिए। अगला प्रश्न यहाँ पर है, प्रकाश क्या है। तो प्रकाश क्या है, ये तो सबसे इजी प्रश्न है। तो प्रकाश जो है हमारा जो है एक प्रकार का आंखों को प्रभावित करने वाला ऊर्जा है। जी मतलब एक प्रकाश क्या है, प्रकाश light is a form of energy, प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर है, देखिए जिस दर्पण में प्रतिबिंब सीधा और आकार में वस्तु में बराबर हो तो वह दर्पण होता है। किस दर्पण में जो है प्रतिबिंब सीधा और आकार में वस्तु के बराबर होता है उस दर्पण को क्या कहते हैं, तो उस दर्पण को जो है समतल दर्पण कहते हैं। याद रखिएगा समतल दर्पण में क्या होता है कि जो प्रतिबिंब होता है वो सीधा और आकार में वस्तु के बराबर होता है। तो उसी को आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या चालीस सेंटीमीटर है तो उसकी फोकस दूरी क्या होगी। तो देखिए एक गोलीय दर्पण की जो वक्रता त्रिज्या है उसकी 40 सेंटीमीटर है तो उसकी जो फोकस दूरी होगी वह 20 सेंटीमीटर होगी। इसका फॉर्मूला होता है आपका एफ बाई टू, तो जिसे कट जाता है तो आपका सी हो जाएगा। समझ गए। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न है आपका यहाँ पर, किसी उत्तल लेंस के सामने टू एफ और अनंत के बीच कोई बिंब रखा जाता है तो इसका प्रतिबिंब बनेगा। तो देखिए किसी भी उत्तल लेंस के सामने टू एफ और अनंत के बीच जो है बिंब रखा जाता है तो उसका जो प्रतिबिंब बनेगा वो आपका बनेगा वास्तविक उल्टा और छोटा। कैसा बनेगा, वास्तविक उल्टा और छोटा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आपको है कि मुख्य अक्ष दर्पण के ध्रुव पर, मुख्य अक्ष दर्पण के ध्रुव पर क्या होता है। तो मुख्य जो मुख्य अक्ष दर्पण के ध्रुव पर वो आप इसका आंसर हो जाएगा ए, आपका अविलंब, अविलंब है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए, ए हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए अगला प्रश्न आपको यहाँ दिख रहा होगा कि तेईस नंबर प्रश्न देख लेते हैं। तो यहाँ पर तेईस नंबर प्रश्न आपका है कि कई लेंसों से बने, क्या है आपका, कई लेंसों से बने एकल लेंस की उपयोगिता है। तो देखिए, कई लेंसों से बने एकल लेंस की जो उपयोगिता है वो आपकी जो है सूक्ष्मदर्शी के लेंस से में है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका बी हो जाएगा कि कई लेंसों से बने एकल लेंस की उपयोगिता यही है कि सूक्ष्मदर्शी के ले, लेंस में है, मतलब कि छोटे छोटे कणों को भी देख सकता है। जी, अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ है, उत्तल दर्पण में बनने वाला प्रतिबिंब की प्रकृति है। तो उत्तल दर्पण में बनने वाले जो प्रतिबिंब की प्रकृति है वह क्या है? अपसारी है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो वही प्रश्न आ गया आपका, उत्तल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति अपसारी, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। तो देखिए, अगला प्रश्न आपको यहाँ दिख रहा होगा कि फोकस पर, देखिए फोकस पर अभिसारित करने वाला किरण पुंज परावर्तन के बाद समांतर किरण पुंज किस दर्पण पर बदल जाता है? तो देखिए, फोकस पर अभिसारित करने वाला किरण पुंज परावर्तन के बाद जो होता है समांतर किरण पुंज जो है किस दर्पण पर बदल जाता है? तो यह जो है आपका निम्नलिखित में से जो है वह अवतल दर्पण में और उत्तल दर्पण में दोनों पर बदल जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अब हम इसके लास्ट प्रश्न को देखते हैं। इसके बाद जो है आपका सेट यह कंप्लीट होगा। इसके बाद अगले सेट में इससे आगे बढ़ेंगे। जी, छब्बीसवां प्रश्न है, वास्तविक वस्तु का अभिसारी प्रतिबिंब बनता है। तो वास्तविक वस्तु का जो अभिसारी प्रतिबिंब है वह किस तरह का बनता है? तो वह जो होता है आपका समतल दर्पण में बनता है। वास्तविक वस्तु का जो अभिसारी प्रतिबिंब होता है वह जो है समतल दर्पण में बनता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। तो आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। तो आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।